बिहार के DGP रजमिंदर सिंग भटी की विदाई हो गई है केंद्र सरकार ने आज उन्हें CISF का DG बनाने का आदेश जारी कर दिया है दिसंबर 2022 में बिहार के DGP का कारेभार सम्हालने वाले भटी की केंद्री प्रतिन्यूक्ती को लेकर पहले से ही चर्चा चल रही थी राजसरकार ने उन्हें केंद्री प्रतिन्यूक्ती पर जाने की अनुवती दे दी थी इसी के साथ आज उनकी पोस्टिंग भी कर दी गई बिहार में लगतार कानून विवस्था को लेकर विपक्ष की तरफ से सवाल खड़ा किया जा रहा है RS भटी के CISF के DG के रूप में नियुक्ति की अधिसूचना जारी की गई है वहीं इस पर अब आरजडी ने निती सरकार पर हमला बोला है आरजडी प्रवक्ता शक्ति सिंग यादव ने राज्य सरकार पर निशाना साथते हुए कहा है कि बिहार के DGP RS भटी को CISF के DGPत पर तैनात कर दिया गया है उन्होंने दावा किया कि भटी साहब बिहार के जड़ियों निताओं से परिशान थे और राजे में उनकी कोई सुनवाई नहीं होती थी बिहार के DGP RS भटी साहब अब CISF में DGPत को सम्हाल लें वह अभी परिशान हो चुके थे बिहार में DG के पत सम्हाल रहे थे कि उनकी कोई सुन्ता नहीं था चुकि रिडार अधिकारी और वितिजी के चबचे और वेलचे पुलिस में प्राधिकारियों का पदस्थापन करवाते थे अधिनने तेसी जी ते साथ साथ कहा अधितो पर्मानित हो गया क्यारेस घठी जेसाई मंदार और कर्मट अधिकारी शक्ती सिंह याधव ने राजे सरकारे पर निशान साते हुए कहा कि भिहार की परिस्थितियों से तंगआ कर ही भत्ति साहाब अपनी राजे छोड़ने का पैसला किया जूखते के नोग पर पुलिस माकावां में पदसापन ट्रांस्वर होते रहता है बुली चाली के अधार पर बात अब च्छीपी भी रही तो परमानिस पर गई ना सबको पता नहीं आख्रब लोग जानते हैं कि बिहार के जो नाय ठ्हांचे तवस्था में है सागिर्द उनका इतना मनुवल बढ़ा हुआ कि जब बोलने के लिए खड़े होते नाय तक पुर्ता वह तक्सिव देता है तो यह नहीं बोलना है बटी बिहार में महागडबंदन सरकार के दौर में पूर मुख्यमंतरी लालू परसाद यादव की पसंद के आधहर पर केंद्री प्रतिन्यूक्ती से बिहार में बुलाए गए थे लेकिन इस महीने उन्होंने केंद्री प्रतिन्यूक्ती पर वापस जाने की गुजारिश की थी और राज्य की नितिश कुमार सरकार ने इसकी अनुमती दे दी थी 1992 के IPS रहे भटी को करीब दो साल पहले ही दिसंबर में बिहार के DGP की जिम्मेदारी मिली थी ये यूपिक एडर 1990 के IPS अधिकारी हैं पंजाब केस्री टीवे के लिए पटना से संजीव कुमार की रपोर्ट